हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। इसका नाम है a1sir, मैं हूं Akash Sharma. एक बार फिर आप लोगों के लिए लेकर आया हूं कि एक्शन में किस तरीके से आप घर बैठे आराम से self study करके अपने एग्जाम में बहुत अच्छा स्कोर कर पाएंगे। आप लोगों को बता दें, बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो बहुत ज्यादा गरीब होते हैं, जिनके पास पैसा नहीं है, लेकिन वो पढ़ना चाहते हैं। तो मैं आप लोगों को बता दूं, हमारे अंदर इतनी पावर मौजूद होती है कि हम खुद से पढ़कर भी बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। लेकिन हमारे माइंड में यह होता है कि नहीं, जब तक हम कोचिंग नहीं लगा लेंगे तब तक हमारा कुछ नहीं होने वाला। ऐसा जरूरी नहीं है। आज आप लोगों को बता दूं, आज मैं सौ बच्चों को मैं पढ़ा चुका हूं, बहुत सारे बच्चों को हम पढ़ा चुके हैं, लेकिन आज तक मैंने बायोलॉजी खुद नहीं पढ़ी और बायोलॉजी में बहुत से बच्चों को पढ़ाता हूं। इसके पीछे का भी जो कारण है वो है self study. मैं शाम के समय में डेली छह बजे से लेकर नौ बजे तक डेली में बायोलॉजी खुद से self study किया करता था। जब मैंने खुद से self study की थी तो उस समय मेरे कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हुए, नोट्स मैंने खुद बनाए, डायग्राम्स की प्रैक्टिस करी, मतलब हर एक चीज को मैं अच्छे तरीके से डीपली मैं समझ पाया और उसको मैं आज मैं बहुत सारे बच्चों को पढ़ा भी पाता हूं। तो आप लोगों को बता दूं, इस बात का रोना बंद कर दीजिए कि जब तक हम कोचिंग नहीं लगाएंगे तब तक हमारा कुछ नहीं हो सकता। कोचिंग लगाएंगे कोई चीज समझ नहीं आएगी। आप इतने समझदार ऑलरेडी पहले से हैं, आप ट्वेल्थ में आ चुके हैं, हर चीज को समझ सकते हैं। बुक्स में हर एक चीज के बारे में बताई जाती है, बुक्स आसान शब्दों में आप लोगों को समझाने के लिए बनाई जाती है। तो अगर बच्चा पढ़ना चाहे तो एक बुक को एक बार में समझ में नहीं आएगी, आई तो मैं इस बात को मानता हूं, लेकिन दो से चार बार अगर आप पढ़ते हो उसी बुक को तो वो चीज आप लोगों के समझ में आ जाती है। तो आप लोगों को क्या काम करना है, खुद से मेहनत करनी है, खुद से आपको लोगों मन बनाना है। अब बात करते हैं कि करना किस तरीके से है। तो आपको बता दें, सबसे पहले यह है कि self study करने के लिए बैठते हैं तो आप लोगों का पढ़ने का मन ही नहीं करता। तो आप लोगों को बता दें, पढ़ने के मन नहीं कर रहा, इसका मतलब यह है कि आप लोगों ने कोई अच्छा सा टारगेट सेट नहीं कर रखा। अगर आप self study करना चाहते हैं तो पहले आप एक टारगेट सेट करिए कि इंटर के जस्ट बाद या टेंथ के जस्ट बाद मुझे क्या करना है या कैसे करना है। जब आपके पास एक टारगेट होगा तो उस टारगेट को अचीव करने के लिए आप मेहनत करेंगे और उसमें आप लगेंगे भी। तो आप लोगों के पास टारगेट नहीं है तो टारगेट बनाना स्टार्ट कीजिए। और आप लोगों को बता दें, आप अपने पढ़ाई के लिए एक डेली टारगेट छोटे छोटे मतलब कि बनाना स्टार्ट कीजिए। आप टाइम टेबल सेट नहीं कर पाते पूरे दिन का, मतलब कि या पूरे मतलब कि उसको फॉलो नहीं कर पाते, तो आपको बस एक काम करना है कि जो डेली आपको पढ़ना है मॉर्निंग के टाइम में उठकर एक टाइम टेबल बना दो दिन का, डे बाय डे का बना लो कि आज मुझे क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, और उसको फॉलो करना स्टार्ट कर दीजिए। आपको ये काम तो करना होगा। दूसरे नंबर का है कि सर हम पढ़ते तो बहुत हैं, लेकिन हमारा चलो पढ़ाई मन लगा भी लेते हैं, लेकिन हम भूल बहुत जाते हैं। तो देखो, भूलने की सबसे बड़ी आदत इसलिए है क्योंकि आप लोग क्या काम करते हो, जो आपने पढ़ा है उसका आप ना तो बार बार रिविजन करते हो और ना ही उस चीज को समझने की कोशिश करते हो। आप लोग क्या काम करते हो, उस चीज को रटने पर ज्यादा ध्यान देते हैं। जैसे कि मान लीजिए कुछ समय पहले मतलब कि हम मतलब कि वृंदावन वगैरह गए थे, तो मेरे बराबर में मेरा भाई है, उसने मतलब वो कार चला रहा था, तो वो कार चला रहा था, अगर मैं कार को देखूंगा ये कार कैसे चला रहा है तो क्या मैं सीख जाऊंगा? नहीं, जब तक मैं खुद प्रैक्टिस नहीं करूंगा कार चलाने की, जब तक मुझे ऐसा नहीं कि एक बार प्रैक्टिस करूंगा उसको आ जाएगा, नहीं, मुझे कई बार प्रैक्टिस करनी पड़ेगी तब जाकर मैं कार चलाना सीख पाऊंगा। उसी तरीके से ऐसा नहीं कि कोई टॉपिक या कोई क्वेश्चन आपने एक बार पढ़ लिया और वो आपके दिमाग में याद रहेगा, ऐसा नहीं हो सकता। आपको क्या काम करना है कि अगर वो तुम्हारे दिमाग में भरना है तो उसको अच्छे तरीके से समझना होगा, कई बार आपका रिवीजन करना पड़ेगा, उसके साथ साथ में विजुअलाइजेशन की पावर को अपनी को समझना होगा और उसका यूज करना होगा। जैसे कि मान लीजिए कि हम लोग क्या काम करते हैं, जैसे मैं ये बोलूं कि मैं अपने घर से कोचिंग तक मैं कैसे जाता हूं। अगर मैं बोलूं कि इस से जाकर डेढ़ हाथ मुड़ जाना या राइट साइड लेफ्ट साइड इधर उधर, ये नहीं याद रहेगा। लेकिन अगर मैं मतलब आंख बंद करके विजुअलाइजेशन करूं कि मुझे यहां से निकलकर मैं इधर गया फिर इधर गया, मुझे इस गली में आना है फिर मैं सीधे जाऊंगा, विजुअलाइजेशन करूंगा तो मैं यहां से लेकर अपने कोचिंग तक बड़े आराम से मैं पहुंच सकता हूं। उसी तरीके से आप लोग भी क्या काम करो कि जब आप लोगों को क्या काम करना है, कोई चैप्टर आपने पढ़ा, कोई क्वेश्चन आप लोगों ने पढ़ा, कोई टॉपिक आप लोगों ने पढ़ा, तो उसका विजुअलाइजेशन किया करो। आपने क्या पढ़ा, इसमें क्या चीज इंपोर्टेंट है, है ना, उस चीज का जब विजुअलाइजेशन करोगे, उसको मतलब कहीं ना कहीं सेट करेंगे तो आप लोगों की वो चीजें लंबे समय तक याद रहेंगी भी। और आप लोगों को बता दें, जब आप लोग इस मेथड को अप्लाई करोगे तो आप देखेंगे कि आप जो चीज जल्दी भूल जाते थे वो आपको लंबे समय तक याद भी रहेंगी। आपको बता दें, एक हमारा मेथड और बहुत अच्छा काम करता है। जब आप मतलब कोई चीज याद करते हो लेकिन भूल जाते हो तो मेथड बस कुछ ऐसा है कि कोई अगर लिस्ट है तो उसे स्टोरी फॉर्म में याद किया करो, उसे आ, उसके पहले शब्द से कोई ना कोई मतलब कि ऐसा सेंटेंस बनाया करो जो आप आसानी से बोल पाए। जैसे मान लीजिए मैंने आप लोगों को ऑलरेडी पहले बताया था कि जैसे मान लो हमें वायरस से होने वाली बीमारी की ट्रिक बनानी है, बीमारियां याद करनी है, तो टिंकू सीढ़ी में बनी है पटाखा, मैंने आप लोगों को बता चुका था। वायरस से होने वाले रोगों को अगर हमें याद करना है तो सर रेखा हमें हिट करके पीछे छोड़ गई, हमने इस तरीके की हमने बहुत सारी ट्रिक बना रखी है। वो ट्रिक बनी कहां से कि जो बीमारी है, बीमारी के आगे बीमारी के आगे जो पहले पहले जो शब्द है उनको हमने कलेक्ट किया और उनसे हमने एक पूरी स्टोरी क्रिएट कर दी। तो इस तरीके से आप लोगों को करना होगा। और दूसरे नंबर की बात करें कि देखो, जब आपको self study करनी है, self study आप कर ही क्यों रहे हो, इसके पीछे का कारण है कि आपके पास पैसा नहीं है। जब आपके पास पैसा नहीं है तो इसका मतलब यह है कि आपको और ज्यादा मेहनत करनी होगी, क्योंकि आपके पास पैसा नहीं है और आपको पैसा कमाना होगा। और पैसा तभी आएगा जब आप अपनी पढ़ाई पर ध्यान देंगे, जब आप घर की परिस्थिति को देखेंगे और उसके साथ साथ में अंदर से आप लोग मोटिवेट रहेंगे, तब आप खुद से पढ़ पाएंगे। अन्यथा आप चार लोगों में या फिर चार तरीके से दूसरों पर इल्जाम लगा सकते हैं कि मैं इस वजह से नहीं पढ़ पाया, ये वजह से नहीं पढ़ पाया, पैसा नहीं था, घर की परिस्थिति ये थी, हजार आप लोगों की प्रॉब्लम्स बता सकते हो, लेकिन उनका जो कंक्लूजन है वो कुछ भी नहीं निकलने वाला। बस मैं तो ये कहना चाहूंगा कि आपको पढ़ना है तो आप चाहें कोचिंग लगा के पढ़िए, चाहे आप खुद से पढ़िए, लेकिन आप पढ़िएगा जरूर, ठीक है ना। अगर आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम्स आती है तो मैं आप लोगों को खुद कहता हूं कि आप लोगों के लिए स्टडी से लेकर स्टडी प्रॉब्लम एंड सॉल्यूशन की मैं वीडियो बना चुका हूं। कोई भी डाउट है, याद नहीं हो रहा उसकी बनाओ, बोर्ड एग्जाम में कॉपी कैसे लिखनी है वो मैं आप लोगों को बता चुका हूं, याद कैसे करना है, माइंड में रिवीजन कैसे करना है, हर एक टॉपिक पर मैं वीडियो बना चुका हूं। अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है तो उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालिए। सिर्फ इस बात को कहने से कि सर हमको याद नहीं होता, याद करते हैं भूल जाते हैं, ऐसा करने से कुछ नहीं हो सकता। अगर मान लीजिए मुझे बुखार आ रहा है या मुझे खांसी हो रही है, मैं ये बोलता रहा मुझे खांसी हो रही है, मुझे खांसी हो रही है, अगर मैं खांसी की दवा ना लूं तो क्या मैं ठीक हो सकता हूं? नहीं ना। अगर आप लोग बोलते हैं कि मुझे को याद नहीं होता, मेरे को याद करता हूं भूल जाता हूं, तो ये आपकी प्रॉब्लम्स है। तो अगर ये प्रॉब्लम है तो इसकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालना स्टार्ट कीजिए। सिर्फ प्रॉब्लम को लेकर लेकर बैठे रहने से कुछ नहीं होने वाला। इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जितनी जल्दी आप लोग निकाल लेंगे उतनी जल्दी आप लोगों को फायदा होगा और आपके जो नंबर है वो भी अच्छे आएंगे। तो I think आप लोगों को बता दें, self study करने के लिए इन इन बातों के आप लोगों को ध्यान रखना है, खुद से मोटिवेट रहना है, शरीर को अपने स्वास्थ्य पर भी ध्यान देना है, मस्तिष्क को अच्छे तरीके से काम करने के लिए आप योगा वगैरह भी कर सकते हैं। तो ये बहुत छोटी छोटी बातें हैं जो मैंने आप लोगों को बताई, लेकिन बहुत काम की बातें हैं। I think आप लोगों को ये सब चीजें समझ में आ गई होंगी। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।